नमस्कार, SCN SUJLA में आपका स्वागत है। मैं हूं शिव कुमार तिवारी। हमारे हिंदू सनातन संस्कृति का एक दिव्य पर्व है जो कि 26 तारीख रविवार को मनाया जाएगा, जिसको मूलतः भाई और बहन का त्यौहार कहा जाता है। भाई बहन के अटूट प्रेम का ये त्यौहार है, रक्षाबंधन का पर्व है। लेकिन जब ये त्यौहार आता है तो हर किसी के, खासतौर से बहनों के मन में ये होता है कि रक्षाबंधन के दिन क्या भद्रा है, अगर है तो कब है, राखी बांधने का शुभ मुहूर्त कब है, सूण जिमाने का, भोग लगाने का समय कब है। ये सारी चीज़ें मन में संशय पैदा करती है, टेंशन दे देती है। आज हम इन सब की जानकारी लेने के लिए सुजानगढ़ के जाने माने ज्योतिषाचार्य पंडित सोमदत्त जी शास्त्री के पास आए हैं और उनसे हम जानकारी लेंगे कि रक्षाबंधन के पर्व के दिन क्या भद्रा है, है तो कब है, राखी बांधने का जो समय शुभ मुहूर्त कब है और रक्षाबंधन पर्व क्या है, क्यों मनाया जाता है। ये सारी जानकारियां हम शास्त्री जी से लेंगे। शास्त्री जी, सबसे पहले हम आपको नमन करते हैं, प्रणाम करते हैं। रक्षाबंधन के पर्व के दिन हम ये जानकारी चाहते हैं, क्या इस बार भद्रा है, है तो कब है, ये थोड़ी सी जानकारी हमारे दर्शकों के लिए दीजिए।
शिव कुमार जी, मैं आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। श्रावण के महीने में शिव को पूजते पूजते हम ओम शिव ओम शिव शिव करते करते आपको हर समय याद करते हैं। भगवान आपको ऐसी उन्नति देवे कि आपका चहुं दिशाओं में नाम रोशन हो, ऐसा आशीर्वाद है और हाँ नमस्कार।
जी प्रणाम आप।
मैं ये कह रहा हूँ, आपने जो ये बात पूछी है, श्रावण के महीने में रक्षाबंधन जो आता है, बहुत अच्छा त्यौहार है, बहुत पर्व अच्छा है। इसमें अब बहनें भाई के हाथ की कलाई के ऊपर रक्षाबंधन बांधती है। रक्षाबंधन का शुरुआत जब हुआ था तो भक्त प्रहलाद के तपस्या के कारण, साधना के कारण भगवान विष्णु उस पर प्रसन्न हुए और प्रहलाद के जो पुत्र थे राजा बलि, तो जिस समय ये रक्षाबंधन किया जाता है, रक्षा विधान किया जाता है, तो उस समय ये श्लोक बोला जाता है, ये न बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबल तेन त्वम बध्नामि रक्षे माचल माचल, ये बोला जाता है।
जी। जी।
तो क्या है कि भक्त प्रहलाद के पुत्र जो बलि राजा थे, उनको विष्णु भगवान ने उसकी साधना के कारण, साधना के कारण उसको आशीर्वाद दिया था कि मैं आपके पास रहूँगा।
जी। जी।
तो जब उन्होंने कह दिया तो उसको पूर्ण भी करना था, पूर्ण करना था तो भगवान विष्णु ने उसे पूर्ण करने के लिए बामन का अवतार धारण किया।
बिल्कुल। जी। जी।
बामन का अवतार धारण करके राजा बलि के पास दान मांगने के लिए चले गए।
जी।
जब विष्णु भगवान बामन का अवतार धारण करके राजा बलि के पास गए, उस समय हवन यज्ञ संपूर्ण हो रहा था।
जी।
तो बलि का जो गुरु था शुक्राचार्य, उन्होंने भी उस बालक को देख करके कहा, बालक तो बड़ा महान है और ब्राह्मण लगता है, और यज्ञ की समाप्ति पर यदि ब्राह्मण का आगमन हो और ऐसा तेजस्वी बालक हो तो उस यज्ञ की सफलता उसको पूर्ण मिल जाती है।
जी। जी। हाँ। जी। सफलता। जी।
तो उन्होंने उस बालक को नमन किया।
जी।
नमन करके उसके पैर छुए, पैर छू छू करके बोले, ब्राह्मण देवता आप आइए, विराजिए, आपके मन में क्या है, किस उद्देश्य से आप मेरे पास आए हैं? तो विष्णु भगवान वामन रूप धारण किए हुए, उनको तो ये मालूम था कि अपने को किस लिए आना है, इसके पास अपने को रहना है, ये सब उस विष्णु भगवान को विदित था।
जी। जी।
तो उन्होंने कहा, मैं आपके पास कोई चीज़ लेने के उद्देश्य से नहीं आया।
जी।
तो भी उसने कहा, बलि ने, कि मैंने मेरा यज्ञ संपादित किया है, पूर्णाहुति की है, और इस समय मैं यदि ब्राह्मण को कुछ दान दूं तो मेरा यज्ञ सफल हो।
हम्म हम्म।
तो दान के अंदर उसने, बलि ने कहा, मैं आपको राज्य दे देता हूँ, गायें दे देता हूँ, सोना दे देता हूँ, चांदी दे देता हूँ। बड़ा प्रलोभन दिया उनको कि ये ऐसे दे दूँ, ऐसे दे दूँ, ऐसे दे दूँ।
हाँ हाँ।
लेकिन बामन भगवान ने कहा, मुझे इनकी क्या आवश्यकता है जब मैं एक संन्यासी हूँ, मैं संन्यासी हूँ, मैं अपना गायत्री जप करता हूँ और भगवान की आराधना में लगा हूँ, तो मेरे को इन सब चीज़ों की आवश्यकता नहीं है।
जी।
लेकिन अगर आप इतना ही मुझे प्रोत्साहन करते हो कि कुछ ले तो कुछ ले तो मेरे को आप केवल तीन पैर धरती मेरे पैर से नाप करके मुझे दे दो, ताकि मैं उस पर बैठ करके अपना गायत्री का जप करूं, ताकि ये तो हो कि मेरी ज़मीन है, इस पर मैं बैठ करके अपनी साधना करता हूं और साधना से मुझे फल की प्राप्ति हो।
हाँ।
तब शुक्राचार्य को कुछ ऐसा लगा कि ये तीन पैर धरती मांग करके रहा, जब देने वाला सब दे रहा है फिर भी ये इतनी क्यों मांग रहा है, कुछ न कुछ कारण है।
हाँ।
शुक्राचार्य तो समझ रहे समझ रहे थे, हाँ। लेकिन राजा बलि ने कहा कि तीन पैर धरती का क्या मांगा आपने? कि बस मेरे को कुछ नहीं चाहिए, मम जो है, ममत्व जो है, उसका त्याग करो, उसका त्याग करो, मेरे को सिर्फ तीन पैर धरती चाहिए और तीन पैर धरती यदि आप दे देते हो तो मैं उस पर अपना बैठ करके आसन लगा करके अपना गायत्री का जप करूँगा। तो उन्होंने कहा ठीक है, मैं दे रहा हूँ तुमको, कि ऐसे नहीं लूँगा मैं, आप संकल्पित होकर के मेरे को ज़मीन दो। तो राजा बलि ने संकल्प लिया। का कथा तो बहुत लंबी है कि उन्होंने राजा शुक्राचार्य ने नली के अंदर आकर के बैठ गए और उनकी आँख आँख में छेद हो गया।
हाँ।
ये कथा बहुत बड़ी है, लेकिन सूक्ष्म रूप से राजा बलि ने संकल्प कर लिया। संकल्प करके जो ही संकल्प छोड़ा, तब वामन भगवान ने अपना विराट रूप बलि को दिखाया।
जी।
बलि को दिखाया और वो बात याद दिलवाई।
हाँ।
कौन सी बात? कि मैं आपके पास रहूँगा। मैं कौन किसका है? कोई किसी का नहीं है, सब कुछ भगवान का है।
सही है।
ममत्व जब खत्म हो जाता है, तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा, जब अपन सब कुछ समर्पण कर देते हैं तो फिर भगवान की प्राप्ति होती है। तो उन्होंने जब तीन पैर धरती का दान कर दिया तो पहली धरती पूरे पैर, पहले पैर में धरती, आकाश, तीसरा पैर कहाँ रखूं?
जी।
तो बलि ने कहा भाई तीसरा पैर आप मेरे सिर पर रखो, यानी वो समर्पण था, समर्पण था तो रख दिया।
हाँ हाँ हाँ।
इसी बीच के अंदर क्या होता है, रावण आता है युद्ध करने के लिए।
जी। हम्म।
कथा थोड़ा मोड़ दे रहा हूँ मैं। रावण आता है युद्ध करने के लिए, तो वामन ने कहा कि मैं इनका सेवक हूँ, बलि राजा का सेवक हूँ, बलि से युद्ध करने के लिए पहले तेरे को मुझसे करना होगा युद्ध।
जी।
तो रावण को एक लात के अंदर लंका पहुंचा दिया, लंक वामन भगवान ने लंका पहुंचा दिया।
वामन भगवान।
तो वैसे ही सुतल जो लोक है, सुतल लोक का बलि राजा को, बलि को राजा सुतल लोक का बना दिया। और जब सुतल लोक का राजा बना दिया तब उस पर बलि ने कहा कि आप मेरे द्वारपाल बन जाओ। तो द्वारपाल बन गए और द्वारपाल बन गए। जब द्वारपाल बन जाते हैं तो वो अपने घर कैसे जाए, नौकरी लग गई वो तो।
कैसे?
तो उधर लक्ष्मी जी बैठी बैठी ये सोच रही है विष्णु भगवान नहीं आए, विष्णु भगवान नहीं आए, विष्णु भगवान नहीं आए। ऐसे करके चार महीने बीत गए। नारद जी पहुंचे नारायण नारायण करते हुए, बोलो लक्ष्मी माता आज उदास कैसे लग रही हो? तो लक्ष्मी ने कहा क्या करूं नारद, स्वामी जी चार महीने से नहीं आए, वो कहाँ है उनका पता ही नहीं है। तो नारद ने कहा मैं पता लगाता हूँ। तो नारद ने अपनी दिव्य दृष्टि से भ्रमण करते हुए लक्ष्मी जी को कहा कि विष्णु भगवान बलि राजा के दरबार में द्वारपाल बनकर के बैठे हैं, यदि तुम उनके पास जाओ और उनको अपना भाई बनाओ तो वो शायद आपको उनको प्रदान कर दे। तो जिस दिन लक्ष्मी सुतल लोक के अंदर बलि राजा के पास जाती है, उसे अपना भाई बना करके ये जो मोली है ना, ये मोली, ये रक्षा विधान, ये उस भाई के हाथ के ऊपर बांधती है।
जी, ये रक्षा भी।
वो दिन श्रावण शुक्ला पूर्णिमा थी, वो दिन श्रावण शुक्ला पूर्णिमा थी, तो उस दिन को सभी रक्षा रक्षाबंधन के नाम से जानते हैं।
जी। यानी लक्ष्मी जी ने भाई बनाकर उनसे अपना पति मांगा।
अपना तो क्या हुआ कि उसने राजा बलि ने कहा कि बहन मैं तेरे को जो कुछ भी आवश्यकता हो वो मैं तेरे को देने के लिए तैयार हूँ, तेरी रक्षा करना मेरा धर्म हो गया, तो तेरे को जो कुछ भी चीज़ चाहिए वो मैं तेरे को दे सकता हूँ।
तो उसने कहा, मेरे पास धन है, वैभव है, भवन है, राज्य है, सब कुछ है, लेकिन मेरे घर में एक चीज़ नहीं है जिसके कारण मैं हर समय चौबीस घंटे बेचैन रहती हूँ। ऐसा शब्द उसने कहा। तो भाई बोला, क्या ऐसी क्या बात है, ऐसी कौन सी चीज़ है जो तेरे पास नहीं है और तू बेचैन रहती है? तू बेचैन रहती है तो मैं बेचैन हूँ, क्योंकि मैं तेरा बड़ा भाई हूँ। बोल तू क्या चीज़ मांगती है, जो तू मांगेगी वो मैं देने के लिए तैयार हूँ। तो उसने कहा, मेरे को और कुछ नहीं चाहिए, मेरे को तो आपका द्वारपाल चाहिए। <laughs> तो द्वारपाल चाहिए। तो उसने बड़े मतलब हर्ष भाव से कहा, ये द्वारपाल चाहिए तो मैं तो इस इनका बढ़ते निकलते विष्णु भगवान का दर्शन करता हूँ, और अगर तुम इसे ले जाना, इनको ले जाना चाहती हो, ये आपका अधिकार है, आप इन्हें बड़े सहर्ष रूप से आप ले जा सकते हो। तो उस दिन के बाद में चार महीने तक द्वारपाल रह करके वो फिर लक्ष्मी के साथ अपने स्वधाम को वापस आए। इस दिन ये रक्षा विधान, जैसे ये राखी बांधते हैं, आजकल क्या है, राखियों का सुंदरता, थोड़ी सुंदरता पर सब आ गए,
जी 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 बिल्कुल। हाँ हाँ बिल्कुल बिल्कुल, मैं देख रहा हूँ आपके पास भी है, बहुत सुंदर सुंदर राखियाँ रखी गई है।
सुंदरता पर आ गई।
हाँ जी जी
तो सुंदरता के साथ साथ पवित्रता भी है इसके अंदर, पवित्रता भी है, यानी बहन भाई का जो रिश्ता है बहुत गहरा रिश्ता है।
बिल्कुल बिल्कुल। हाँ हाँ हाँ।
बहन को यदि दुखी देखता है तो भाई का मन विचलित हो जाता है। वो उसको हर प्रकार से सुख पहुंचाने के लिए अपना साम दाम दंड भेद चारों नीति लगा करके उस बहन को सुखी देखना चाहता है।
पंडित जी चलिए अब मैं, मैं वो मैं जानना चाहूँगा, कथा आपने बताई, बहुत ही सुंदर दिव्य त्यौहार है, भगवान से पुरानी कथा से हमारे जुड़ा है। जो भद्रा वाला जो है एक, वो थोड़ा बताएं, क्या इस बार भद्रा है, कब है और टाइम क्या है राखी बांधने का?
इस बार भद्रा जो है शनिवार को लगेगी। वो शनिवार की रात्रिकालीन जब रविवार का सूर्य उदय होता है उससे पहले चार बजकर के छप्पन मिनट तक भद्रा है।
जी। सुबह जी।
सुबह प्रातःकाल, रविवार को प्रातःकाल चार बजकर के छप्पन मिनट तक भद्रा है। तो रविवार को जब सूर्योदय हो, ब्रह्म मुहूर्त हो, उससे लेकर के सूर्यास्त तक, सूर्यास्त तक अपन राखी कभी बांध सकते हैं। रक्षा विधान, राखी का त्यौहार जो है सारा दिन शुद्ध है।
यानी पूरे दिन कोई भद्रा नहीं है, शायद सुबह से कभी भी राखी पाँच बजे के बाद कभी भी बांधी जा सकती है।
हाँ, पाँच, सुबह पाँच बजे के बाद में आप राखी कभी बांध सकते हैं। वैसे आजकल एक दो फ़ोन भी आए थे मेरे पास, पंडित जी ये रख, राखी का त्यौहार है, इस दिन क्या ग्रहण है, अपन बांधें कि नहीं बांधें? मैंने कहा ग्रहण अपने यहाँ नहीं दिखेगा, ये ग्रहण जो अपने को नहीं दिखता है, जो अपना शास्त्र मान्य नहीं करता है, उसको अपन क्यों माने?
जी। हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। भारत में भारत में ग्रहण नहीं है।
भारत में ग्रहण नहीं है, इसलिए अपन रविवार को सुबह सूर्योदय से लेकर सुबह पाँच बजे से लेकर ब्रह्म मुहूर्त से लेकर के शाम को पाँच छः बजे तक कभी भी राखी बांध सकते हैं। ये समय एकदम श्रेष्ठ है।
एक लोग सून घर पे बनाते हैं, बांटते हैं, उनको जिमाते हैं, ये क्या परंपरा है?
स्वर्ण जो जिमाते हैं, ये भी क्या है कि ब्रह्मा के पुत्र जो श्रवण थे, श्रवण, श्रवणी, <clears throat> संध्या, गायत्री, सावित्री, ये सब क्या तेरह पद, तेरह है, साक्षी हैं ये सब, ये सब साक्षी हैं, साक्षी हैं।
जी। हाँ हाँ। हम्म हम्म। जी। साक्षी है।
ये क्या है, अपना जो कर्म किया हुआ है, चाहे पाप कर्म हो चाहे धर्म कर्म हो, उनको दूर से देख करके अपना जो लेखा जोखा अपन कहते हैं कि ऊपर लेखा जोखा रहता है, वो श्रवण और श्रवणी जो होते हैं ना, वो दरवाजे के ऊपर खड़े रहते हैं, तो उनको पूजते हैं।
जी।
पूजते इसलिए हैं कि अपने घर में हर कार्य मंगलिक कार्य हो, अच्छा कार्य हो, अच्छे आदमी के पैर अपने घर के अंदर आए, अच्छे व्यक्तियों से अपनी बा, बात बातचीत हो, अपने दुराचारी जो लोग हैं वो इससे दूर ही रहे, ऐसा एक तप है उनका श्रवण का। तो उनको मना करके सौभाग्य की कामना, पुत्र पुत्र की कामना, उनको अच्छे संस्कारों की कामना, जैसे संस्कार होते हैं सोलह संस्कार, उनमें आजकल की जो पब्लिक है, आप आजकल की जो जनता है, वो केवल एक विवाह संस्कार को ही जानते हैं, वो भी समय पर नहीं करते हैं, वो भी समय पर नहीं करते हैं। जैसे एक उपनयन संस्कार है, यज्ञोपवीत संस्कार है, श्रावणी कर्म, श्रावण के मास में पूर्णिमा के दिन श्रावणी कर्म होता है। श्रावणी कर्म का मतलब उपनयन, ये जनेऊ, जनेऊ जो है ये ब्राह्मण के लिए बहुत ही अच्छा, ये दिवाली का सा दिन है। जिस दिन श्रावणी कर्म हो वो ब्राह्मणों के लिए दिवाली मान लो आप, बहुत शुभ कार्य है वो। इसके अंदर क्या है, जैसे वेद जो शास्त्र जो अपने कर्मकांड के शास्त्र हैं, उनमें एक लाख श्लोक हैं। एक लाख श्लोकों में से चार हजार श्लोक जो है वो तो सन्यासियों के लिए हैं, और छिन्नवे हजार जो श्लोक हैं वो छिन्नवे हजार श्लोक अपने ब्राह्मणों के लिए कर्मकांड के वास्ते छोड़े गए हैं। तो इस जनेऊ में उपनयन संस्कार के अंदर छिन्नवे हजार ग्रंथि है, छिन्नवे हजार आंटे हैं। उनमें प्रत्येक एक एक धागे के ऊपर प्रत्येक देवी देवता का स्मरण, उनकी स्थापना की जाती है। जैसे ब्रह्मा, विष्णु और महेश। ग्रंथि जो है वो महेश की है, ब्रह्मा के द्वारा रचयिता है, विष्णु इसका पालक करता है, और गायत्री जो है वो माता है। तो जो उपनयन संस्कार को धारण करते हैं उन्हें ही गायत्री जपने का अधिकार है। तो श्रावणी कर्म के दिन किसी तालाब पर या पवित्र जगह पर जाकर के उपनयन जनेऊ की पूजा की जाती है। जनेऊ की पूजा की जाती इसमें कई प्रकार के नियम हैं। नियम कैसे हैं? जैसे पराई स्त्री है, पराई स्त्री का मुख है, पराई स्त्री के केस हैं या व्यभिचार जो भी है, उन सबको त्यागना होता है। ब्रह्मचर्य पर पालन करना होता है। जो दशरथ, दस प्रकार की जो नाड़ियाँ हैं, उन पर कब, कब्जा करना, उनको, उन पर नियंत्रण करना उस ब्राह्मण का कर्म हो जाता है। तो जो उपनयन संस्कार धारण करते हैं, उनको जैसे नदी नदी के अंदर नहीं जाना, रात को नहीं जाना, कुएँ में नहीं झांकना, दीवार को नहीं फांदना, ऐसे कई प्रकार के बंधन हैं। उन सब के बंधन में रह करके प्रभु का ध्यान करना, गायत्री का जप करना।
बहुत ही सुंदर, हाँ, बहुत ही सुंदर जानकारी हमें शास्त्री जी के द्वारा प्राप्त हुई है। सोमदत्त जी शास्त्री, जिनसे अक्सर आप SCN पर देखते रहते हैं, हर त्यौहार पर हमें उनकी परंपराओं के बारे में पूर्ण जानकारी देते हैं। और आज रक्षाबंधन का पर्व है जो 26 तारीख रविवार को मनाया जा रहा है, उसके बारे में आपने बताया है कि शनिवार को तीन बजे के बाद में भद्रा लगेगी, जो सुबह चार बजकर छप्पन मिनट, यानी रविवार रक्षाबंधन के दिन सुबह चार बजकर छप्पन मिनट के बाद में आप कभी भी राखी बांध सकते हैं, सून जिमा सकते हैं, सब मांगलिक कार्य कर सकते हैं। और ये बहुत दिव्य पर्व है। कहते हैं कि रेशम का ये जो धागा है वो निश्चित रूप से भाई और बहन के पवित्र प्रेम की निशानी है। एक बहन अपने भाई की कलाई पर यह सजाती है और चूंकि अभी कोई भद्रा नहीं है, भद्रा कल लगेगी, इसलिए मैं इस पवित्र काल में पंडित जी के कर कमलों से अपने कलाई पर रक्षा विधान करवाना चाहूँगा, ताकि आपने मुझे आशीर्वाद भी दिया है, आपका आशीर्वाद सदा मुझ पर बना रहता है। और आज ये मांगलिक कार्य सबसे पहले मैं आपके कर कमलों से करवाना चाहूँगा।
बहुत बहुत सौभाग्य है मेरा, सौभाग्य है मेरा कि आज आपके कलाई पर मैं रक्षा विधान सुशोभित करता हूँ। ये न बद्धो बलि राजा दानवेंद्रो महाबल तेन त्वाम बध्नामि रक्षेमाचलमाचल। ब्रह्मा विष्णु रुद्रश्च च रक्षा कुर्वन्तु ते सदा। ये पूर्ण श्लोक है। ब्रह्मा विष्णु रुद्र तीनों आपकी हमेशा रक्षा करे, आपके चहों ओर रहे और आपको ऊंचाई प्राप्त करे।
प्रणाम। ये मेरा सौभाग्य है कि पहली जो राखी है वो शास्त्री जी के कर कमलों से मेरी कलाई पर सजी है। और कहते हैं कि भाई और बहन का ये रिश्ता है, ऐसा रिश्ता है, इसमें बहन भाई के कलाई पर राखी बांधती है तो कामना करती है कि भैया मेरी रक्षा करेंगे। भगवान को हम राखी बांधते हैं उसमें भी यही कामना करते हैं। और हमारे गुरु, हमारे शास्त्री पंडित जी जब हमारी कलाई पर राखी बांधते हैं तो भी हम यही कामना करते हैं कि वो हमें अच्छा ज्ञान दे, अच्छी शिक्षा दे, ताकि हम सत मार्ग पर चलें और हमारी जीवन की रक्षा हो। ये आप सभी दर्शकों के लिए हमारा खास कार्यक्रम जिसमें आपने सुना, शास्त्री जी ने बताया कि रक्षाबंधन के दिन कोई बदरा नहीं है, कोई रोक टोक नहीं है। आप पूरे दिन सुबह पाँच बजे से शाम तक आराम से राखी बांधिए। बहनें घर में काम करके अपने भाइयों के घर दूसरे गांव जाकर पूरे दिन कभी भी जाकर राखी बांध सकती है।
कुछ और कहना चाहेंगे आप?
इसके साथ में मैं ये कहना चाहता हूँ देशवासियों को कि अच्छा समय है, अच्छा दिन है, रक्षा विधान बांध करके अपने बहन भाइयों की, पूरे परिवार की खूब उन्नति के लिए आप भगवान से प्रार्थना करें।
जी।
आप सभी को मेरा आशीर्वाद है और इसी आशीर्वाद के साथ मैं अपनी वाणी को विश्राम देता हूँ। और आपको विजय श्री का तिलक भी निकालना चाहता हूँ। मेरे मिसेज मेरे घर से तिलक के लिए ले आई है।
जी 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 जी।
ओम स्वस्ति न इंद्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति न सारक्षुः अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। स्वस्ति का मतलब है सब काम अच्छा हो, शुभ हो, मंगल हो। इसी कामना के साथ मैं आपको आपका मुंह मीठा भी करवा रहा हूँ।
बिल्कुल, मैं धन्य हो गया सच में। बिल्कुल, रक्षाबंधन सभी 26 तारीख को मनाएंगे। मैंने आज शुक्रवार के दिन रक्षाबंधन का पर्व मना लिया है। शास्त्री जी का अमोघ आशीर्वाद मुझे प्राप्त हुआ है और मैं निश्चित रूप से अपने आप को धन्य महसूस कर रहा हूँ। आप सबको रक्षाबंधन पर्व की हार्दिक शुभकामनाएं। SCN sujla के लिए मैं शिव कुमार तिवारी अपने सहयोगी विवेक तिवारी के साथ आप सबका धन्यवाद। नमस्कार।